Hello friends, good morning, मैं संधिप कुमार, Vistige में as a crown director, आज मैं आप सभी के साथ एक new वीडियो पे एक नया plan के वर में discuss करने आया हूँ जैसे कि हम सभी को पता है Vistige ने अभी अभी अपने business plan में थोड़ा सा update किया है यानि जो पहले हमें मिलती थी उस business plan को थोड़ा सा इनोंने change करके थोड़ा सा update करके अभी एक नया business plan company ने launch किया है और उसी का नाम है आत्मा निर्वर success plan आत्मा निर्वर यानि हम खुद अपने पेर पे खड़ा हो सकते हैं उसको कहा जाता है आत्मा निर्वर सो बस्टिज ने अज इतनी बढ़िया plan यहाँ पे launch किया है तभी आपको इस income के बारे में इस plan के बारे में पूरी अच्छी तरह से समझ में आएगी मुझे पता है सभी को थोड़ा बहुत जरूर पता है लेकिन depth में किसी को नहीं पता आज मैं इस वीडियो में आप सभी को depth में calculations बताने वाला हूँ इसलिए इस वीडियो को सुरू से लेकर last तक जरूर देखिएगा तभी जाकर आपको पूर income समझ में आएगी और इसमें मैं कौन-कौन सी income पर ज्यादा focus करके आपसे बात करने वाला हूँ वो भी मैं आपको बताऊँगा अभी तक हम सभी को पता है वस्टीज में हमें इस से पहले साथ तरीका का income मिलता था लेकिन अभी जो 7 type of income थी अभी हमें कमपनी ने वही income को 9 type of income के पीछे करवाट कर दिया पहले हमें साथ तरीके के income में क्या क्या मिलता था retail profit मिलती थी performance bonus, director bonus, leadership bonus, travel fund, car fund और house fund हमें मिलती थी यह यह साथ अलग-अलग तरह की income हमें मिल रहे थी लेकिन अभी जो new आत्मा निर्वर success plan है उसमें कमपनी ने हमें 9 अलग-अलग type की income प्रोवाइड कर रहे है 9 में से retail profit रहेगा, performance bonus रहेगा, bronze director bonus रहेगा, business building bonus रहेगा, leadership bonus रहेगा, travel fund रहेगा, car fund रहेगा, house fund रहेगा और elite club bonus भी रहेगा अभी इसमें 2-3 income ऐसी है जो आपको new लग रहा होगा, इसके वर मैं आपको अच्छी तरह से बताता हूँ पहले भी हमें यहां पर क्या होता था, retail profit 10 से लेकर 20% ही मिलती थी, अब भी company retail percent 10-20% ही दे रही है उसके बता में जो performance bonus मिलती थी, वो पहले 5 से लेकर 20% मिलती थी, लेकिन अब जो है यहां पर 5 से लेकर 11% मिलता है अब बहुत सरे लोगों को यहां पर question mark होता है कि performance bonus पहले हमें जादा मिलता था तो यानि अभी performance bonus company ने कम कर दिये तो हमारी income भी कम हो जाएगी, बिल्कुल नई friends अगर आप इसको अच्छी तरह से समझ लें, तो आपको यहां से कितनी बड़ी income आ सकते आप सोच चकते हो मैं आपको simple example देता हूँ, जैसे आप performance bonus पहले हमें 5 to 20% करना होता था यहने अगर आप 20% में पहुचना चाते हो, तो आपको उस case में क्या करना पड़ता था, 10,000 PV का business करना होता था यहनि लगभग 2,80,000 से लेकर 3,00,000 रुपे की आपको business करना होता था उस case में आप क्या बनते थे, bronze director बनते थी, यहनि 20% आप cross करते थे लेकिन friends, अभी 10,000 PV आपको करने के जरूरत नहीं है अभी prestige ने क्या बोल रहा है, अगर आप accumulated के system पे month 1, month 2, month 3, month 4 अगर ऐसे जूड़ता हुआ क्रम में, अगर आप 5,000 PV कर लेते हैं, यहनि 5,500 PV कर लेते हैं तो आप बन जाते हो bronze director, आप बन जाते हो 11%, यहनि इस case में क्या होता है यह आपको performance once gap commission तो जरूर कम हुआ, लेकिन अभी आपके team में या आप bronze director बनने के chances बहुत जादा fast हो गया यहनि पहले अगर आपको 20% complete करने में, 4 महीना, 5 महीना, 6 महीना का समय लगता था अभी आपको same case में 2-3 महीना मुस्किल से लगेगा क्योंकि पहले आपको यहाँ पर 3,000,000 रुपे की business करना होता था चार घंटे में ही मैं आपको 50,000,000 दूँगा तो आपको feeling कैसी होगी यहाँ आधा काम पूरा पैसा, friends यहाँ पर भी same है लेकिन यहाँ आधा काम और double पैसा पूरा पैसा नहीं, double पैसा, so इसके लिए आपको यहाँ पर क्या होगा performance bonus बहुत ही बढ़िया है, इसको मैं आलग से आपको समझाओंगा उसके बाद हमें जो यह पर मिलती थी, director bonus 16%, यहाँ भी हमें business building bonus company ने 14% दिया लेकिन इन दोनों की बीच में एक और income company ने add कर दिया, वो है branch director bonus अभी जो branch director bonus है, इस income को बहुत ही अच्छी तरेकर से समझना आपको जरूरत है, क्यूंकि जो branch director 4% है, इसके बढ़े में ही मैं especially बात करूँगा और यहाँ से, पहले जब हम 2000 PV कर रहे हैं तो हमें कितनी income आ रही थी, अभी हमें इस business पे, अभी अगर हमने branch director बन गया, अभी अगर मैं 2000 PV कर लिया, तो मुझे अभी कितना income आ सकता है मैं इसके बारे मैं आपको fully details में इस वीडियो में समझाओंगा, इस वीडियो को last तक जरूर देखिएगा, यह वीडियो थोड़ा से लंबा जरूर होगा, पर आपको सही information सगर चाहिए, जरूर इस वीडियो को देखना है उसके बाद हमें जो मिलती थी leadership overrating director bonus जो पहले हमें मिलता था, अभी यहाँ पर just name change हुआ है, इसका business building bonus 14%, अब मैं आपको यहाँ से एक twist बताता हूँ, पहले हमें जो director bonus मिलता था, वो किसको मिलता था, bronze director से लेकर अपको up to high level तक मिलता था, तो यहाँ पर क्या होता था, बह ब्रोंज director के लिए अलग से club निकाला हुआ है, तो अभी इस income से, यानि business building bonus से, director bonus से, bronze director सारे बाहर चले जाएंगे, यानि हमारे business पे, इस prestige के अंदर, bronze director ही सबसे जादा होते हैं, और आप सोचिए, जब सब bronze director निकलके, यहाँ से यहाँ shift हो जाएंगे, तो अभी हमारी जो लेकिन यहाँ पर क्या हुआ, सारे bronze director भाहर चले जाते हैं, तो आप सोच सकते हैं, जहाँ पर हमें 0.71 पैसा मिलता था, अभी उसी case में, आप सभी को कम से कम, एक रुपे भी मिल सकता है, लेड़ रुपे भी मिल सकता है, लेकिन यह तो पता चलेगा, जब मैं आगे बात कर ले रहे हैं, लोबी ले रहे हैं, आप सभी के लिए बहुत की बड़ी गुड़नियूस है, आपकी लोबी फिर से बढ़ने वाली है, कितनी बढ़ने वाली है, कम से कम 10% तो जरूर बढ़ेगी, उसके बाद हमें जो मिलता था, ट्रवेल फांड पहले हमें 3% ही मिलती थी, अब हमें ट्रवेल फंड कितना मिलेगा, पांच परसेंट मिलेगा, इन्हीं ट्रवेल फंड भी कमपनी ने बढ़ा दिया है, जहां हमें एक सिल्वर कोड ट्रवेल फंड की अगर मैं बात करूँ, अगर मीनिमम टू मिनिमम भी हो बिस्निस कर रहा था, जहां पर इसको 1500 कारफंड मिल रहा था, पहले 5%, यहां भी आपको कारफंड 5% ही मिल रहा है, पहले आपको हाउसफंड मिलता था, 3%, यहां भी आपको हाउसफंड 3% ही मिल रहा है, लेकिन यहां यहीं तक खतम है, पुराना प्लैन में 7 तरीकी इंकम था, वाट यहां एक और इंकम बची और फ्रेंट्स मैं आपको बताता हूँ डबल क्राउन डिरेक्टर पहले बनने के लिए बहुत महनत करनी पड़ती थी लेकिन अभी तो बच्छों का खेल हो गया क्योंकि जब कंपने ने आधा बिस्नेस पर ब्रॉंज डिरेक्टर बना दे रही है तो आप जल्दी से जल्दी और दियू सिदीडी कम्रेट कर सकते हैं अभी इसकेस में बहुत सरे लोगों को एक सवाल होता है और वो सवाल यह है कि कंपनी डिसेंबर तक थो यह प्लान को एनॉंस किया हुआ है कि डिसेंबर तक न्यू प्लान हम लोग रखेंगे क्या डिसेंबर के मतुत फिर से पहली इनकम पर रही है लेकिन इस इंकम को थोड़ा से डिवाइट करके ताकि लोगों को ज्यादा इंकम आये इसके लिए company नहीं अलग अलग तरह की इंकम कर दिया है और मैं आपको बताता हूँ company यहां पर दोनों में से कोई इसा भी plan को continue कर सकता है लेकिन company क्या decision ले सकती है जैसे कि किस plan में business ज्यादा हो रही है किस plan में achievers को ज्यादा पैसे मिल रहे हैं किस plan में ज्यादा achie plan को continue करेगा और मैं आपको बता दो heartly मुझे जो लगता है 99.99 चांसे की new plan ही continue हो क्योंकि क्योंकि company सेम प्लैन ही बाट रही है लेकिन जहाँ achievers ज्यादा आएंगे वही तो company करेगी ना सो आज की मुझे लगता है यही plan continue होगा अभी मैं आपको next जो बताऊंगा सबसे खास करके जो मैं डिस्क्राइब करूंगा ब्रोंज डिरेक्टर बोनस जो ब्रोंज डिरेक्टर बोनस है यहां आप कितना ले सकते हो पहले आपको कितना मिल रहा था अब आपको कितना मिलेगा यह बहुत सभी लोगों को confusion है और इसकी calculation हमें कैसे होती है मैं आपको यही आज की डिएट में आपको डिस्क्राइब यह 4 % जो bonus है यह कैसे कैल्कुलेट होते हैं और इसमें पहले 2000 में कितना मिलता था और अब कितना मिलेगा चलिए मैं आपको नेक्ष इसको दिखाता हूँ अब यह जो bronze director bonus है company से calculate कैसे करती है company इसको यहाँ पर कितना पाइसा बाठ सकती है company इसको कैसे देगी तो यह अब हम समझते है तो देखिए आज की देट में जो bronze director bonus है company 4% के announce कर दिया है अब यहाँ पर अगर मैं example बताओ तो company समझे अभी अभी जो company continue जो turnover कर रहा है महीने का on an average 200 करोड का company जो है turnover कर रही है तो अभी 200 करोड turnover जो company कर रही है इसमें से हमें director bonus कितना मिलेगा यह मैं आपको पहले बताने की कोशिश करता हूँ अगर company 200 करोड का turnover करती है तो 200 करोड का company हमें कितना business volume कितना देता है 60% business volume देता है इन्हें अगर मैं 200 करोड का 60% अगर मैं निकाल लेता हूँ तो यह कितना होता है 120 करोड business volume यहाँ पर आगया यानि अगर अभी company 200 करोड का turnover कर रही है तो 200 करोड का 60% अगर मैं देख लो तो यहाँ पर 120 करोड बीभी जो है company यहाँ पर बाढ़ती है अभी 120 करोड जो बीभी आया इसका company कितने percent director bonus में बाढ़ती है bronze director bonus में 4% बाढ़ती है यानि 120 करोड का अगर मैं यहाँ पर 4% निकाल लेता हूँ तो यह होता है 4.80 करोड यहाँ पर हो जाती है सिंपल सी calculation है 200 करोड का 10 over हुआ उसका 60% 120 करोड 120 करोड का 4% कंपनी bronze director bonus में बाढ़ती है तो यह कितना हो गया 4.80 लाख रुपे हो गया अभी मैं आपको यहाँ से एक और example देने की कोशिस करता हूँ हम सभी को पता होगा जब कंपनी एक करोड क्लाब जो हमारा skim fund चल रही थी यानि हमें जो skim fund मिलती थी एक टाइप हम सभी को याद होगा कंपनी 3300 PV करने पर bronze director and above सबको skim fund दिया करती थी bronze director 2 star जो होते थे उनको अभी इस case में क्या होता था जो हमें skim fund मिलती थी यह skim fund कभी-कभी हमें director bonus से कम मिलता था कभी-कभी director bonus से ज़्यादा मिलता था कभी-कभी director bonus जितना ही मिलता था यह किसके उपर depend होता था अगर achievers ज़्यादा आ जाता था तो हमें skim fund कम हो जाती थी क्योंकि limit कितना था एक करोड रुपे ही था तो इस केस में क्या होता था achievers ज़ादा होने पर हमारे amount कम हो जाते थे और achievers कम होने पर हमें scheme fund director bonus से ज़ादा मिलती थी और अगर equal होता था तो क्या होता director bonus जितना ही हमें scheme fund मिलता था यानि यहाँ पर अगर मैं एक calculation अगर ले लेता हूं तो एक करोड क्लब जो company एक करोड जो scheme fund बाढ़ती थी वो भी company 0.71 एक average ले लेता हूं 0.71 पैसा ही company यहाँ पर बाढ़ती थी अब इस case में क्या होता है company एक करोड जब बाढ़ती थी तो company point value कितना थी company की 0.71 पैसे से calculate करती थी अब इस case में आप यहाँ पर branch director कितना है 4 करोड 80 लाक रुपे यानि एक करोड कहां और 4 करोड कहां यानि कितने टाइम ज़्यादा हो गया 4.8 यहनि लगबग 5 टाइम ज़्यादा हो गया फिर भी मैं 4 करोड ही समझ लेता हूं 4 करोड है तो 4 टाइम ज़्यादा हो गया यहनि यहाँ पर 1 करोड था तो यहाँ पर कितना हो 0.71 अभी यहाँ पर कितना है 4.80 करोड है कम से कम 4 टाइम ज़्यादा तो यह लगबग होना चाहिए 2.80 रुपीज आप समझने की कोशिस करो एक करोड क्लब में 0.71 था यहनि 0.71 करी कितना होगा चार गूना जाला होगा अगर 0.71 into 4 हम कर देते हैं कितना होगा 2.80 अभी मैं आपको बताता हूँ यहाँ पर आपको डिरेक्टर बोनस में कितना मिलेगा आप जब ओल्ड प्लैन में काम कर रहे थे जब 2,000 PV अगर हम यहाँ पर करते थे यहनि अगर अपने 2,000 PV ब्रोंज डिरेक्टर में में किया होता था तो आपको डिरेक्टर बोनस मिलती थी अभी जो डिरेक्टर बोनस है यहाँ पर हमें कितनी मिलती थी यहाँ भी हमें 6% ही मिलती थी तो कितना 120 PV हमें यहाँ पर मिलता था यानि 2000 PV अगर हम करते थे उसमें director bonus point हमारा 120 होता था 6% की हिसाब से और इसको हम क्या करते थे 0.18 से multiply करते थे और उसको 0.71 से हम लोग multiply करते थे तोटर यहाँ पर जो हमारी income होता था 1533 रुपे यानि जो पुराना प्लान था उसके इसाब से हुआ करते था अभी यह जो आत्मनिर्वर सक्सेस प्लान है फिर इसके इसाब से अगर हमने 2000 PV कि हो तो हमें कितना आ सकती है simple example अभी यह जो है यह new वाला प्लान है और यह new प्लान में क्या होता है यहाँ पर भी सबसे कितना किया था 0.71 किया था लेकिन अभी 4 कROड के हिसाब से कंपनी की point value कितनी होनी चाहिए 2.80 वोनीचाहिए यह मेरी calculation के हिसाब से क्यूंकि अगर 1 कROड में 71 पैसे किसी हब से कंपनी के बाट रही थी तो 4 कड़ के हिसाब से at least 4 times ज्यादा होना चाहिए तो अगर यह 2.80 हुआ तो क्या होगा इसको 2.80 से हम लोग multiply करेंगे तो यह होगा आपको 6048 रुपए यानि आप एक बर सर कहते हैं न सोचने की हिम्मत तो करो पहले 2000 पीवी आप कर रहे थे पहले 2000 पीवी में आपको कितना मिल रहा था अभी सेम 2000 पीवी में आत्मा निर्वर सक्सेस प्लैन में 4% के हिसाब से आपको कितनी मिल रहे 6000 रुपए यानि आप सोच सकते हो कम से कम चार टाइम ज्यादा मिला यह आपकी जो इंकम है अभी 4 टाइम बढ़ गया तो आप फ्रेंट्स एक बस सोचने की कोशिस करो मैंने सिर्फ 2000 पीवी के कैलकुलेशन बदा है अगर अपने 4000 या 5000 पीवी किया तो क्या होगा कम से कम आप 4500 पीवी अगर करते हैं आप ब्रोंज डिरेक्टर में ही 15-20,000 रुपे की इंकम पंढ़ बढ़ी आराम से ले सकते हैं आया ना मज़ा तो यहां इस तकेस में क्या होता है यानि यह जू कैलकोलेशना हे टू पंटे इयूlor मन्त का हमें जब सेलरी आएगी जब हमारी जो प्याउट नागति है लेकिन आपको पता चलेगो एक्सेट कंपणी कितना बाड़त है लेकिन मैं आपको गैरेंटेट बताता हूं अगर क्यालकुलेशन इसी के हिसाब से अगर हमने किया तो एक करोड की सबसे अगर 0.71 हुआ तो चार करोड के हिसाब से 2.80 भी होना एकदम मामली सी बात है तो अगर यहां पे हुआ तो आप लगभग चार से पांच टाइम ज्यादा पैसा कमा सकते हो तो पहली वाली ओल्ड डिरेक्टर पे आप 15,000 पे कमा सकते थे और आपकी डिरेक्टर बनस में आप 6,000 पे कमाएंगे आप सोचो आपके नीचे अगर डिरेक्टर सितना कमाए तो आपकी बिसनेस कहां तक जाएगी क्योंकि हम बिसनेस को आप बहतर तरीके से करते हैं प्लैन को पूरा समझते हैं तो आपको इससे बहतर इंकम आपको कहीं नहीं मिलेगा मैंने सिर्फ एक इंकम को डिस्क्रब किया अभी भी बहुत सारे है ट्रबल फंड है एलिट क्लब बोनस है यह सारे चीजों को मैं एक एक करकी इस ज्यादा इंपोर्टेंट वीडियो है जितनी सारी ब्रोंज डिरेक्टर है उस सभी लोगों को यह वीडियो को 100% देखना चाहिए आपके टीम में जितने सारे लोग है सबको भेज दीजे ताकि सब लोग जल्दी से जल्दी ब्रोंज डिरेक्टर कंप्लेट करें और किसे का कॉमेट करना आपको पहली वैली डिरेक्टरफ morning सही है या अभी बाला सही लग रहा है पहली वैली प्लैन सही जरूर कंध करके बताना मैं आपसे नेकष्ट वीडियो पर मिलता हूँ ठैंक यो थैंक्स पर वट्षिण्ग जय रेश्टीच जय हिंतिस्तान